दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में domestic appliances पर आधारित प्रश्नों पर बात करेंगे। सभी क्वेश्चन को लास्ट तक आप जरूर देखना। दोस्तों domestic appliances घरेलू उपकरणों पर एक वीडियो हम पहले से दे चुके हैं और ये सेकंड वीडियो है, यानी दो नंबर वीडियो है। पहले वीडियो में पचास प्रश्न थे और इसमें पच्चीस हैं। टोटल आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन सीखने को मिलेंगे। दोनों वीडियो को जरूर देखें। दोस्तों हमारा प्रयास रहता है कि कोई भी प्रश्न रिपीट नहीं करते हैं, इसलिए आप दोनों वीडियो को देखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इस वीडियो के सभी क्वेश्चन लास्ट तक आप जरूर देखना, पूरी तरह से क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे। यदि क्वेश्चन पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों हमारे एंड्रॉयड ऐप को भी आप डाउनलोड करें, गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, VK Knowledge Electrical के नाम से ही है। तो ऐप पर भी आपको टेस्ट देने का मौका मिलता है, फ्री टेस्ट वहाँ पर प्रोवाइड रहता है। पेड कोर्स भी आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करके स्टोर में आपको ऑप्शन मिलेगा, वहाँ जाएंगे तो आपको पेड कोर्स परचेज करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के क्वेश्चन से शुरू करते हैं। सवाल नंबर वन, निम्न में से कौन लकड़ी या प्लास्टिक का बना होगा? एक इलेक्ट्रिक आयरन के बारे में पूछ रहा है कि उसका एलिमेंट होगा कि आयरन केस होगा कि सोल प्लेट होगी कि हैंडल होगा। तो सीधी सी बात है दोस्तों, हैंडल जो है वही लकड़ी या प्लास्टिक का हो सकता है, बाकी नहीं हो सकते। वैसे भी देखो एलिमेंट जो है वो नाइक्रोम का है, आयरन केस में नाम से ही पता लग रहा है आयरन का है, और सोल प्लेट जो है वो माइल्ड स्टील का है। नेक्स्ट हमारा सवाल, एक इलेक्ट्रिक ओवन में थर्मोस्टेट किसको नियंत्रित करता है? दोस्तों इलेक्ट्रिक ओवन में हो, इलेक्ट्रिक आयरन में हो, या गीजर में हो, या टोस्टर में हो, थर्मोस्टेट का काम ताप को नियंत्रित करना होता है। ये फेज तार के हीटिंग एलिमेंट के श्रेणीक्रम में लगता है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट दिए कि रेफ्रिजरेटर की क्षमता लीटर में और एसी की क्षमता टन में होती है। बताइए दोनों की स्टेटमेंट की कैसी बातें हैं। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है दोस्तों। एसी जो है वो टन में होता है और रेफ्रिजरेटर जो है वो लीटर में होता है। बोथ आर करेक्ट है। बी ऑप्शन अपना इसमें सही हो जाएगा। अगला सवाल है, घरेलू रेफ्रिजरेटर का मूल घटक निम्न में से कौन सा है? घरेलू रेफ्रिजरेटर में एवापोरेटर भी होता है, कंडेंसर भी होता है और कंप्रेसर भी होता है। उपरोक्त सभी उसके मुख्य भाग हैं। अगला सवाल है कि टोस्टर में जो ब्रेड सेंकने का क्षेत्र होता है उसका तापमान कितना होता है? दोस्तों स्टैंडर्ड आंकड़ा है, इसे आप याद रखें, दो सौ साठ डिग्री सेंटीग्रेड उसका तापमान होता है।
अगला सवाल है, निम्न में से किसे तापमान के पैमाने में उपयोग नहीं किया जाता? दोस्तों तापमान के पैमाने चार होते हैं, कौन-कौन से? केल्विन, रियोमर, फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड। तो एस नाम से कोई पैमाना नहीं होता है, सी नाम से पैमाना होता है सेंटीग्रेड में। अगला सवाल, किस घरेलू उपकरण का भार सर्वाधिक है? देखो सबसे कम घड़ी का है, सेविंग मशीन का उससे थोड़ा अधिक, फूड मिक्सर का उससे अधिक और हीटर का सबसे अधिक, क्योंकि हीटर एक किलोवाट से लेकर दो किलोवाट तक के होते हैं दोस्तों। अगला हमारा सवाल है, गीजर में हीटिंग एलिमेंट 25 लीटर के लिए एक किलोवाट, 50 लीटर के लिए दो किलोवाट, तो 100 लीटर के लिए कितने का होगा? तो दोस्तों तीन किलोवाट का होता है, फिक्स है ये। अगर 25 लीटर का गीजर है तो हीटिंग एलिमेंट एक किलोवाट का होगा, 50 वाले के लिए दो और 100 वाले के लिए तीन किलोवाट का होगा। अगला हमारा सवाल है, किससे उत्पन्न बिजली को पीजो इलेक्ट्रिक ईएमएफ कहते हैं? दोस्तों पीजो इलेक्ट्रिक ईएमएफ जो है वो दाब से उत्पन्न होता है। क्रिस्टल्स के बीच में जब मैकेनिकल यानी यांत्रिक प्रतिबल आता है तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जिसको पीजो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। ये उत्तर सही रहेगा, दबाव यानी प्रेशर। फोटोकॉपी मशीन का कार्य सिद्धांत पूछा है दोस्तों अगले सवाल में, साधारण सा है, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक सिद्धांत पर कार्य करती है। स्थैतिक विद्युतिक या विद्युत स्थैतिक सिद्धांत आप इसको हिंदी में बोल सकते हो। अगला सवाल है कि बड़े पैमाने पर तापमान मापन वाले अनुप्रयोगों के लिए उच्च सटीकता की आवश्यकता नहीं है, यानी हाई एक्यूरेसी नहीं चाहिए, फिर भी चालू बंद करने के लिए इसका उपयोग हम कर सकते हैं। बताइए निम्न में से कौन है? तो दोस्तों ये होती है बायोमेट्रिक स्ट्रिप, द्विधात्विक पत्ती बोलते हैं हिंदी में, जैसे थर्मोस्टेट स्विच में होती है, जैसे ओवरलोड रिले में होती है। ये पत्ती इस तरह से होती है दोस्तों कि जब भी ये ठंडी होती है तो इस तरह से कॉन्टैक्ट बनाकर रखती है, जैसे ही गर्म होती है तो ये मुड़ करके हट जाती है, तो सर्किट को काट देती है। यानी थर्मोस्टेट, थर्मल ओवरलोड रिले, इनका जो ताप के आधार पर ही कंट्रोल होता है, सर्किट को ऑन ऑफ करने का काम करते हैं। थर्मिस्टर जो होता है दोस्तों ये एक तरह का जो सेंसर होता है, रेजिस्टेंस के लिए काम में लेते हैं, एनटीसी बोलते हैं इसको, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। और थर्मोमीटर तापमान मापने के काम आता है, और थर्मोकपल जो है वो वोल्टेज के लिए होता है एक तरह से। अगला सवाल है, फूड मिक्सर की रेटिंग लगभग कितनी होती है? तो दोस्तों फूड मिक्सर जो है लगभग अपना 100 से लेकर 650 वाट तक रेटिंग का होता है, ठीक है, 100 वाट से लेकर 650 वाट तक इसकी रेटिंग होती है खाद्य मिक्सर की, जिसमें यूनिवर्सल मोटर होती है।
आगे सवाल पूछा है कि तरल पदार्थों को गर्म करना है, किसका उपयोग करेंगे? भाई सीधी सी बात है, तरल पदार्थों के लिए विद्युत केतली काम में लेंगे। इलेक्ट्रिक आयरन के बारे में जानते हो ना, प्रेस बोलते हैं, हॉट प्लेट भी जानते हैं, खाना पकाने के काम आती है, और सोल्डरिंग आयरन का भी उपयोग जानते हैं। तो इलेक्ट्रिक केटल आ जाएगा। और घरेलू रेफ्रिजरेटर में सबसे ठंडे भाग को एवापोरेटर कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। हिंदी में इसको वाष्पीकरक शायद नाम से बोलते हैं। कंडेंसर को हिंदी में संघनित्र बोलते हैं, ठीक है, और कंप्रेसर को संपीड़ित बोलते हैं। तो एवापोरेटर जो होता है वो सबसे ठंडा भाग होता है। ए ऑप्शन के साथ हम इसमें जाएंगे। अगला हमारा सवाल है कि निम्न में से कौन विद्युत के तापीय सिद्धांत का उपयोग नहीं करता है? ध्यान से देखना, नहीं करता है पूछा है। फिलामेंट लैंप उसी पर है, गीजर उसी पर है, विद्युत भट्टी उसी पर है, लेकिन वैक्यूम क्लीनर नहीं है, क्योंकि वैक्यूम क्लीनर में मोटर होती है और मोटर जो है वो चुंबकीय सिद्धांत पर आधारित होती है। अगला सवाल है कि घरेलू उपभोक्ता का भार सामान्यतः किस इकाई में लेते हैं? तो उपभोक्ता का भार सामान्यतः किलोवाट में लेते हैं और एक उपभोक्ता का भार जो है वो पाँच किलोवाट से लेकर दस किलोवाट तक होता है। वैसे अगर अपन वितरण के अकॉर्डिंग बात करें तो ग्रामीण एरिया में एक किलोवाट और शहरी क्षेत्र में तीन किलोवाट तक सिंगल फेज के लिए उपभोक्ता को भार की परमिशन होती है। अगला हमारा सवाल है, सिंगल कोर फ्लेक्सिबल केबल में फेज तार का रंग कैसा होता है? दोस्तों ये बहुत ही अच्छा सवाल है, भूरे रंग का होता है, ब्राउन कलर का होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। सिंगल कोर है और फ्लेक्सिबल केबल है तो जो ब्राउन रंग की निकलेगी तार आपको उसको फेज के रूप में ही काम में लेना होगा। अगला सवाल है कि इलेक्ट्रिक आयरन यानी प्रेस जो होती है उसमें ऊष्मा स्थानांतरण की किस विधि का उपयोग करते हैं? तीन तरह की विधियां होती है ऊष्मा स्थानांतरण की। चालन जो होती है ये ठोस में काम में लेते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, सोल्डरिंग आयरन हो गया, रूम हीटर हो गया। इसमें क्या होता है कि हीट जो है वो केवल ट्रांसफ़र होती है, कोई ऐसा सोर्स या कोई ऐसा माध्यम या मीडिएटर नहीं होता जो उष्मा लेकर जाते हो। कन्वेक्शन को हिंदी में संवहन विधि बोलते हैं और ये द्रव और गैस में काम में लेते हैं। इनमें सोर्स के पास जो मीडिएटर होता है वो आता है, वो खुद वहाँ से ऊष्मा लेकर के चला जाता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूँ पानी का या तेल का, तो जब तेल या पानी गर्म होता है ना तो वो गर्म होकर ऊपर आ जाता है और ठंडा पानी नीचे चला जाता है। तो वो जो पानी था वो पहले ठंडा था, वो हीट लेकर के ऊपर आए, ऊष्मा लेकर के ऊपर आए। और रेडिएटर जो होता है ये विकिरक के रूप में होता है। ये होता है जैसे सूर्य का प्रकाश हमारे तक पहुंचना, लैंप का प्रकाश हमारे तक पहुंचना। अगला हमारा सवाल है, निम्न में से कौन सा लोन, नॉन लीनियर तत्व नहीं है? यानी लीनियर कौन सा है ये पूछा है, रेखिक कौन सा है? रेखिक वो होते हैं जिसमें वी समानुपाती आई का नियम चले, यानी ओम का नियम का वो फॉलो करते हो। तो ओम का नियम जो प्रॉपर फॉलो होता है वो केवल और केवल हीटर कॉइल में ही होता है।
क्योंकि हीटर का जो एलिमेंट होता है वो एक तरह से रेजिस्टिव सर्किट माना जाता है, प्रतिरोधी भार होता है। जबकि कैपेसिटर इंडक्टर में भी ओम का नियम फॉलो नहीं होता, हम सब जानते हैं। अगला सवाल बड़ा साधारण सा पूछा है कि भारत में घरेलू उपकरण किस वोल्टेज पर प्रचालित होते हैं? तो 230 240 वोल्ट पर चलते हैं। यदि फ्रीक्वेंसी के साथ में बात की जाए तो 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे चलते हैं। आगे सवाल पूछा थर्मोस्टेट के बारे में कि थर्मोस्टेट कैसे जोड़ा जाता है? तो थर्मोस्टेट हमेशा फेज तार पर लगता है और हीटिंग एलिमेंट के सीरीज में लगता है। द्विधात्विक पत्ती होती है, निर्धारित मान से ऊपर तापमान अगर होता है तो पत्ती सर्किट में एनओ कर देती है, यानी हीटिंग एलिमेंट की सप्लाई ऑफ हो जाती है। निर्धारित मान से नीचे जाती है फिर से लग जाती है। अगला सवाल, हीटर का भार पूछा भाई, तो हीटर रेजिस्टिव सर्किट होता है, ध्यान रखें, इसमें कोई डाउट नहीं है, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ है। फेज अंतर करंट और वोल्टेज के बीच जीरो माना जाएगा, पावर फैक्टर इकाई माना जाता है। अगला सवाल है, एक घरेलू हीटर में तापमान प्राप्त करने के लिए चार एलिमेंट का उपयोग किया गया। मैक्सिमम टेम्परेचर प्राप्त करने के लिए हम इनको कैसे संयोजित करेंगे? समांतर क्रम में अधिकतम ताप प्राप्त होता है हमें, ठीक है, क्योंकि प्रत्येक में धारा अधिक चलेगी और धारा के हिसाब से अगर देखें तो आई स्क्वायर आर टी यानी धारा के वर्गानुपात में ऊष्मा बढ़ती है। तो समांतर में जब संयोजित करेंगे तो अधिकतम तापमान हमें प्राप्त होगा, न्यूनतम तापमान के लिए श्रेणी क्रम होगा। और नाइक्रोम का प्रचालन पूछा है, तापमान ऑपरेटिंग टेम्परेचर, तो नाइक्रोम एक मिश्र धातु है, निकिल और क्रोमियम की, 80% निकिल 20% क्रोमियम होता है। हीटिंग एलिमेंट बनाने के काम में लेते हैं, उच्च गलनांक और उच्च प्रतिरोध होता है। गलनांक इसका 1400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, सॉरी प्रचालन तापमान, ऑपरेटिंग टेम्परेचर जो है वो 1400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जिस पर यह आराम से काम कर जाता है। अगला सवाल है कि उपसाधनों को, उपसाधन बोलते हैं घरेलू उपकरणों को ही, को शक्ति देने से पूर्व है ये जांच कर लेना चाहिए कि बॉडी में लीकेज धारा से अधिक नहीं हो। दोस्तों ये फिक्स है, याद रखना, 0.2 मिली एम्पियर से अधिक उसमें लीकेज करंट नहीं होनी चाहिए, या फिर इंसुलेशन प्रतिरोध का मान एक मेगा ओम से कम नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर आपको सप्लाई ऑन नहीं करनी है। तो बस दोस्तों यही थे आज के 25 क्वेश्चन। क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ऐप डाउनलोड जरूर करना। ऐप पर जल्दी ऑनलाइन टेस्ट शुरू करवा देंगे और वीडियो कोर्स अवेलेबल हो चुका है, पेड कोर्स आप ज़रूर परचेज करें।